C S C three point zero की अगर आपको जानकारी नहीं है तो इस वीडियो को अंत तक देखें, क्योंकि इससे हर C S C centre चलाने वाले सदस्य और V L E की ज़िंदगी में पूरी तरह से उथल पुथल मचने वाला है। एक टेंडर निकला है जिसके तहत district service provider ढूंढे जा रहे हैं और इसको काफ़ी सारे लोग गुड न्यूज़ बता रहे हैं, पर ये गुड न्यूज़ नहीं है। अगर आप इस डॉक्यूमेंट को ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि इससे किस तरह से हमारी ज़िंदगी बर्बाद होने वाली है। यहाँ पे आप देख लीजिए कि क्या-क्या होने वाला है। मैं वन बाय वन आपको जा कर के यहाँ पे इन डिटेल समझाती हूँ कि क्या-क्या प्रॉब्लम हो सकता है अगर इस तरह की कोई चेंज की C S C ने। तो पहले आप देख लें कि इस चेंज के तहत अगर कोई भी V L E, पुराना V L E अपनी I D को एक्टिव रखना चाहता है तो उसको फ़ी पे करना पड़ेगा। जी हाँ, आपने सही सुना। अगर उसका जो भी जगह है जहाँ पे उसका सेंटर है वो कैटेगरी ए डिस्ट्रिक्ट में आता है अर्बन में, तो सात सौ रुपये, कैटेगरी बी में पाँच सौ रुपये और सी में तीन सौ रुपये। उसी तरह से रूरल के अलग चार्जेस हैं। तो आप समझ लीजिए कि आपको ये फीस पे करना ही पड़ेगा। अगर आप नहीं फीस पे करते हैं तो यहाँ पे contract shall be liable for termination, यानी आपका कॉन्ट्रैक्ट मान्य नहीं रहेगा। एक तो ये प्रॉब्लम है। दूसरा मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि आपका जो भी काम है वो अब थर्ड पार्टी देखेगा। भले ही सेंटर आपका हो लेकिन इसका जो टेक ओवर है वो दूसरी पार्टी ले लेगा, तो इससे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। वो प्रॉब्लम कैसे कैसे क्या क्या आएंगी वो भी इस वीडियो में मैं आपको धीरे धीरे करके वन बाय वन पूरा समझा देती हूँ। मैंने हाईलाइट करके रखी हैं चीज़ें ताकि हम लोगों को समझने में प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पे आप देख लीजिए कि ये जो टेंडर निकला है उसके तहत the selected service provider shall prepare a plan of action for smooth take over of operation of C S C centres from the existing service provider. तो अगर आप एग्जिस्टिंग सर्विस प्रोवाइडर हैं, यानी आपके पास एक C S C centre है, तो इस टेंडर के तहत कोई थर्ड पार्टी आपके सेंटर को टेक ओवर कर लेगा। टेक ओवर का मतलब ये होता है कि अब उसकी कमान, उस सेंटर की कमान किसी थर्ड पार्टी के हाथों में होगी। चलाएंगे सेंटर आप, लेकिन इंस्ट्रक्शंस पूरे किसी और के होंगे। आपका जो फायदा होता है, जो कमीशन मिलता है, कमीशन का कुछ पार्ट आपको उस थर्ड पार्टी को देना होगा। तो इस तरह की काफ़ी सारी चेंजेस थ्री पॉइंट ज़ीरो में आई हैं और ये काफ़ी जो आप बोलोगे गंदे और भद्दे चेंजेस हैं जिससे कि हर C S C की ज़िंदगी बर्बाद हो सकती है।
यहाँ पे मैं धीरे धीरे आपको करके आपको कुछ पॉइंट्स बता देती हूँ। यहाँ पे देखिए, ये रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल है जिसके तहत ये खास करके उत्तर प्रदेश में, अभी ये जो मैं डॉक्यूमेंट पढ़ रही हूँ वो उत्तर प्रदेश का है, तो इसका मतलब आप ये मत समझिएगा कि आप जिस स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ पे ये चेंजेस नहीं आएगा। धीरे धीरे हर जगह के लिए टेंडर निकल रहा है और हर जगह इस तरह के चेंजेस आएंगे। तो यहाँ पे लिखा गया है कि अस्सी हज़ार जो एग्जिस्टिंग कॉमन सर्विस सेंटर हैं उसके लिए एक प्रपोजल देना है ताकि उसको थर्ड पार्टी यानी जो प्राइवेटाइजेशन निजीकरण किया जा रहा है उसके तहत वो कंपनी अपने अंडर रखे। तो आप क्लियर डिटेल्स यहाँ पे पढ़ लीजिएगा क्या क्या लिखा गया है। उसके बाद हर सेंटर जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया है ना, वो कुछ मेजर ऐसी बातें हैं जिससे कि हमको फ़र्क पड़ेगा, मतलब वीएलईज और service centre, C S C service centre चलाने वाले को फ़र्क पड़ेगा। तो यहाँ पे जितने भी सेंटर हैं उनको एक छतरी के अंदर लाने की बात हो रही है। और आप डायरेक्ट अब इस C S C three point zero के तहत आप कभी भी डायरेक्ट कुछ भी बात त्यागी सर से या फिर स्टेट हेड से नहीं कर सकते हैं। अब इसमें क्या होगा, जब निजीकरण होगा तो आपका पूरा जो भागदौड़ है आपके डिस्ट्रिक्ट का और आपके स्टेट का किसी दूसरे कंपनी को दे दिया जाएगा। तो आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है, आप कोई भी सर्विस लेना चाहते हैं तो आपको उनसे ही बात करनी होगी। अब आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप डायरेक्ट अप्लाई करेंगे या फिर आपको डायरेक्ट सी एस सी से मेल आएगा, इस तरह की चीज़ें नहीं होंगी। इससे बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये हो सकता है कि क्योंकि ये कंपनियां बीस हज़ार रुपये सिर्फ टेंडर भरने को दे रही हैं, उसके बाद भी इनको काफ़ी इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो जो अनाप शनाप मांगे होती हैं सी एस सी से और वी एल ई से, वो काफ़ी पहले तो बढ़ जाएंगी। दूसरा, जो डी एम होता है वो स्टेट हेड के अंदर आता है और स्टेट हेड जो है वो जो सीनियर टीम बैठती है दिल्ली ऑफिस में सी एस सी की, उनको रिपोर्ट करता है। तो अगर इस तरह का कोई प्रॉब्लम आता है जहाँ पे ये कंपनियां हमको सपोर्ट नहीं करेंगी, तो आप कंप्लेन किसे करेंगे? आप किसी को भी कंप्लेन नहीं कर सकते हो, क्योंकि सारा जो माई बाप बोलते हैं वो ये कंपनियां ही होंगी। इससे सी एस सी को दो फायदे होंगे। एक फ़ायदा तो ये होगा कि उनको इंडिविजुअल किसी को भी हैंडल करने की ज़रूरत नहीं होगी, और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जो भी डी एम है, D M actually permanent post नहीं होता, उनका तीन साल का कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो अगर वो डी एम को नौकरी से निकाल भी देते हैं तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अब आपका पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट ये कंपनियां होंगी। तो सैलरी बच गई सी एस सी की और कमीशन कट गया वी एल ई का, ऐसा होगा। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसमें आगे ये भी बताया गया है कि एक पार्ट जो वी एल ई का कमीशन का है वो भी इन कंपनियों को दे दिया जाएगा, क्योंकि ये लोग हैंडल करेंगे सारा काम।
सेकेंड पॉइंट पढ़ लेते हैं, to create proper monitoring and mechanism and uniqueness in the charges for opening new centers and renewal of existing center. तो जो भी रिन्यूअल का काम होगा, यानी कि अगर कोई आपने कोई एम ओ you sign किया है दो साल के लिए और आप वो कॉन्ट्रैक्ट बढ़ाना चाहते हैं, या फिर अगर कोई भी आपने सर्विस लेनी है, नई सर्विस, पी एम जी दिशा की सर्विस है या स्किल की सर्विस है, कोई भी सर्विस आपको, पेंशन की सर्विस है, कोई भी चीज़ आपको चाहिए, तो उसके लिए अगर आपको रिन्यूअल चाहिए या फिर नया लेना है तो आपको इनके थ्रू ही लेना पड़ेगा वो। और दूसरी बात यह है कि इनको खुद का एक पोर्टल भी बनाना है, तो उसके बाद क्या होगा, सी एस सी की पोर्टल से सारी सर्विस जो है इन कंपनियों के पोर्टल पे मूव कर दी जाएगी और फिर उस पोर्टल के माध्यम से जो vle हैं या फिर जो सी एस सी सेंटर चलाते हैं वो काम करेंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना बड़ा झोल है कि इसमें फ़ायदा तो सिर्फ और सिर्फ सी एस सी को हो रहा है, जो vle हैं या फिर जो सेंटर चलाते हैं उनको तो पूरा नुकसान ही नुकसान है। आप आगे देख लीजिए क्या लिखा गया है कि यहाँ पे लिखा गया है कि अर्बन और रूरल में यहाँ पे जो लोग भी काम करना चाहते हैं इस निजीकरण के तहत, वो लोग अपना अपना डॉक्यूमेंट और ऑफर दे सकते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली वो लोग बिडिंग करेंगे और बिडिंग कर करके जिसका भी कोटेशन बेस्ट लगेगा सी एस सी को, वो काम उनको दिया जाएगा। यहाँ पे आप ये भी देख लीजिए कि जी टू सी सर्विस यानी government to citizens and business to citizen service जो भी होगी, अर्बन से भी अर्बन या रूरल में, ये सारा प्रोसेस इन ये जो है district service provider के अंदर ही दिया जाएगा। And it will be, these centers will be managed by private partners known as district service provider. ये जो प्राइवेट पार्टनर्स बनेंगे, जो निजीकरण किया जा रहा है, इनको ही डी एस पी बोला जा रहा है। तो इससे क्या होगा, निजीकरण के तहत हम लोगों को कोई भी अपॉर्चुनिटी जो लेनी है वो इनसे ही मिलेगी और इसके लिए हम लोगों को काफ़ी हाई अमाउंट पे करना पड़ सकता है। इसके बारे में हालांकि अभी सी एस सी ने कोई खुलासा नहीं किया है कि किस तरह से चेंजेस करेंगी और क्या क्या हम लोगों को अदरवाइज डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा या फिर फीस देना होगा, इस तरह का कोई खुलासा अभी सी एस सी ने नहीं किया है, तो हम लोग इस बारे में बात ना करें तो अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे ये भी लिखा गया है कि हर दस हज़ार के पॉपुलेशन पे एक जन सेवा केंद्र यानी सी एस सी सेंटर खोलना ज़रूरी है। अब आप समझ लीजिए कि आप किसी गांव में रहते हैं, वहाँ पे बीस हज़ार का पॉपुलेशन और फिलहाल एक ही सेंटर है। तो अब ये जो district service provider होंगे ये आपके एरिया में ही किसी को भी एक और सर्विस सेंटर खोलने को बोल सकते हैं। तो एक तो काम बढ़ जाएगा, कमीशन बढ़ जाएगा और उसके बाद जो ग्राहक आते थे वो भी बढ़ जाएंगे। अब उसके बाद क्या होगा, जब अगर बीस हज़ार का पॉपुलेशन है तो दो खुल गए। अब दो खुलने के बाद क्या होगा कि इन दो को भी हेड करेंगे खुद ये district service provider ही, और ये जो सारा काम है वो नेक्स्ट चार महीने के अंदर अंदर हो जाना है। इस तरह से ये तो मैंने आपको दिखा दिया कि selection the selected service provider shall prepare a plan of action for smooth take over of the operations of C S C center from the existing service provider. ये मैंने आपको पढ़ के पहले ही बता दिया था। तो इस तरह के काफ़ी सारे चेंजेस हैं जिससे कि बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। अगर आपको न्यू सेंटर भी रजिस्टर करना है तो उसके लिए भी आपको चार्जेस देने पड़ेंगे, वो चार्जेस आपकी स्क्रीन पे लिखा गया है, और पुराने को भी तो चार्जेस देने हैं एक्टिवेशन के लिए, वरना आपका कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट हो जाएगा। तो इसका मैं एक पार्ट टू वीडियो भी बनाऊंगी जिसमें मैं और भी क्या क्या डिटेल्स हैं और किस तरह से हम लोगों को नुकसान होगा उसके बारे में मैं मेंशन करूंगी। फिलहाल अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.